एक सर्वे के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो एक astrologer से पूछे जाते हैं उनमें से मैरिज एक है और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है करियर। हमारी जॉब किस टाइप की होगी, हमारी जॉब कैसी होगी, मुझे क्या काम करना चाहिए, मुझे किस तरह का काम करना चाहिए, बिजनेस करूं या फिर जॉब करूं, वो क्या चीज़ है जो मेरे अंदर मेरा टैलेंट है जिसमें मुझे ज़्यादा धन मिलेगा, शांति मिलेगी, सुकून मिलेगा। अब ये समस्या या ये प्रश्न आपके मन में भी उठ सकता है। आप कहीं पे काम कर रहे हैं, बिल्कुल डिससेटिस्फाइड हैं, तब भी आपके मन में ये सवाल उठ सकता है कि क्या मैं बिल्कुल सही जगह पर हूँ? और अगर कहीं काम कर रहे हैं बिल्कुल खुश हैं, तो आज आपको पता चलेगा कि हॉरोस्कोप astrology की पावर क्या होती है। जी हाँ, आज के इस पूरे वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका करियर, आपका प्रोफेशन आप कैसे प्रेडिक्ट करते हैं अपनी खुद की कुंडली को देखकर। तो खुद की कुंडली से अपना करियर, अपना प्रोफेशन प्रेडिक्ट करना आज आप सीखेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा इसलिए देर तक बने रहेंगे। और युद्ध में उतर रहे हैं, ज्योतिष सीखना एक युद्ध के बराबर है। तो जब आप युद्ध में उतरते हैं तो आपके पास हथियार होने चाहिए और आज के इस युद्ध में आपका हथियार होगी आपकी लग्न कुंडली। तो आपकी लग्न कुंडली आपके पास होनी चाहिए। अगर पहले से मौजूद है तो उसे ओपन कर लीजिए, और नहीं है अगर आपके पास आपकी कुंडली तो दुनिया भर के ऑनलाइन फ्री सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं। गूगल पे जाइए, टाइप करिए फ्री कुंडली, वहाँ पे कई सारे ऐप आ जाएंगे, कई सारी वेबसाइट आ जाएंगी। उनमें अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना नाम, अपना बर्थ टाइम और अपना बर्थ प्लेस फिल करिए। आपके सामने आपका लग्न चार्ट ओपन हो जाएगा। देखिए, ये कुछ इस तरह की कुंडली नज़र आएगी जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आपको ये चाहिए, लग्न कुंडली चाहिए। यहाँ पर आपको कई तरह के और चार्ट भी नज़र आएंगे, पर अभी हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सिर्फ आपका लग्न चार्ट है। इसको ही हमें ध्यान में देना है और हमें इसमें ज़्यादा कुछ नहीं सोचना है। पर जिन्होंने पहली बार कुंडली खोली है वो कैसे समझेंगे, तो देखिए, ये हमेशा आपका फर्स्ट हाउस होता है, चाहे मेरा हो, चाहे आपका हो, चाहे आपके बगल में पड़ोसी का हो, हमेशा फर्स्ट हाउस यही रहेगा, नहीं चेंज होगा। यहाँ पे जो नंबर लिखे होते हैं ये राशि के नंबर हैं। तो बारह राशियाँ होती हैं। पहला नंबर मेष का है, दूसरा वृषभ का है, तीसरा मिथुन राशि का है। ऐसे करके एक से लेके बारह तक हर एक राशि का नंबर है, वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो अब आप राशियों को यहाँ पे नाम से नहीं लिखा जाता, उनके नंबर से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो जैसे फर्स्ट हाउस तो यही रह गया और यहाँ पे तीन नंबर की राशि बैठी है, यानी कि पहले घर में मिथुन राशि है। बस इतना अगर आपको समझ में आ गया तो अब यही पूरी चीज़ आप एंटी क्लॉकवाइज घुमा दीजिए, एक एक चीज़ बढ़ती जाएगी। जैसे कि पहला हाउस ये था तो ये हो जाएगा आपका दूसरा हाउस। यहाँ पे तीन नंबर की राशि थी तो यहाँ पे देखिए चार नंबर की राशि है। अब ये दूसरा था तो ये हो जाएगा तीसरा हाउस और यहाँ पर हो जाएगी पाँच नंबर की राशि, और ऐसे ही ये बढ़ता रहेगा, ऐसे ही ये सिग्निफिकेंटली बढ़ता रहेगा। मैं आपको स्क्रीन पर एक चार्ट दिखा रहा हूँ जिसमें हर एक हाउस का नंबर लिखा है। याद रखिएगा, राशि का नंबर यहाँ नहीं लिखा है, हाउस रिप्रेजेंट हो रहा है। तो पहला हाउस कौन सा है, ग्यारहवां कौन सा है, बारहवां कौन सा है, ये आपको समझ में आ गया। ओके, हाउस समझ में आ गए। राशियाँ बारह होती हैं, हर राशि का फिक्स नंबर है, वो आपको समझ में आ गया। अब तीसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ हॉरोस्कोप में होती है वो है आपका प्लैनेट। नौ ग्रह होते हैं जिसमें से राहु केतु सेलेस्टियल यानी कि आसमान में दिखाई नहीं देते हैं, छाया ग्रह माने जाते हैं। बाकी के सेवन हमारी सेलेस्टियल बॉडीज होती हैं, सूर्य, चंद्र, बुध, शुक्र, मंगल, शनि और जुपिटर। तो इस तरह से ये नाइन प्लैनेट्स हो गए। अब करियर की बात कर रहे हैं तो इसे कैसे देखना है। देखिए, अगर मैं आपकी कुंडली में या जो आपकी स्क्रीन के सामने कुंडली खुली है इसमें कहूँ कि ये तो चलो पिक्चर में आपने सब कुछ लिख दिया, लेकिन अगर इसे एक टेबल में लिखो तो आप ये टेबल देख सकते हैं। यहाँ पर सारे प्लैनेट्स लिखे हुए हैं, वो किस राशि में बैठे हैं और कितनी डिग्री में बैठे हैं ये भी मेंशन है। अब यही सेम चीज़ आपके चार्ट में भी होती है। जैसे कि अगर आप चार्ट में देखोगे तो जो मंगल है वो जेमिनाई यानी कि तीन नंबर की राशि में बैठा है। अब यहाँ पर भी देखो तो लिखा है मंगल मिथुन राशि, मिथुन राशि जेमिनाई तीन नंबर की राशि है, दो डिग्री यहाँ पे लिखी हुई है। तो आप अगर ध्यान से देखोगे तो मंगल के नीचे छोटा सा दो लिखा हुआ है। तो हर एक चीज़ जो आपकी इस कुंडली में बनी हुई है एक्चुअल में वो यहाँ पे इस टेबल में भी लिख दी गई है। अब आपको जो फाइंड आउट करना है वो डिग्री पे ध्यान देना है आपको। करियर की बात होगी तो डिग्री पे ध्यान देंगे। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर हैं तो आपको पता होगा कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें आप डिग्री चेक करके पता कर सकते थे कि आपका स्पाउस कैसा दिखाई देगा, कहाँ पर मिलेगा, वो काम क्या करता होगा। आई बटन में लिंक है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा। वहाँ पे हम पता करते थे कि स्पाउस कैसा होगा, शादी में क्या चल रहा है। और आज की वीडियो में हम पता करेंगे करियर में क्या होगा, प्रोफेशन में क्या होगा। चलिए वापस आते हैं। मैरिज में आप देखते थे lowest degree of the planet और यहां पर आपको देखनी है second highest degree of the planet. फिर से रिपीट करूंगा, सेकंड हाईएस्ट डिग्री। चलिए अब यहां पर कुछ चीजें आपको कट करनी है, बहुत कंफ्यूजन नहीं रखनी। जैसे कि राहु केतु को इग्नोर करना है, तो राहु केतु से हमें कोई मतलब नहीं, तो इस वाले पार्ट से हमें कोई मतलब नहीं है। हमें लग्न की डिग्री से मतलब नहीं है, हमें मतलब है सिर्फ यहाँ पर अपने सेवन सेलेस्टियल बॉडीज से, यानी कि सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि। बस इन सात सेलेस्टियल बॉडीज से हमें मतलब है, लेना देना है। और इन्हीं में हम चेक करेंगे second highest degree. For example सबसे ज़्यादा किसकी अगर हम चेक करें तो ग्यारह, बीस, ये हो गया दो, उनतीस, ओ ये सबसे ज़्यादा है, तो ये सबसे ज़्यादा, ये हाईएस्ट डिग्री है। पर हमें हाईएस्ट तो चाहिए नहीं, हमें तो सेकंड हाईएस्ट चाहिए। तो हम अब यहाँ पे देखेंगे कि इससे कम कौन है, तो इससे कम ये देखिए बीस है, कम है। क्या इससे ज़्यादा कोई और मिल रहा है? नो। तो यहाँ पे जो सेकंड हाईएस्ट डिग्री है वो चंद्रमा की है इस कुंडली में, और वो कर्क राशि में बैठा है और वो बीस डिग्री का है। बस दोस्तों आपका काम हो गया। आपको बस ये फाइंड आउट करना था कि वो प्लेनेट कौन सा है और वो किस राशि में बैठा है। आप कुंडली में आ जाइए, ये देखिए चंद्रमा चौथे नंबर की राशि में बैठा है और किस हाउस में बैठा है? सेकंड हाउस में बैठा है। अगर आपको ये तीन चीज़ें पता चल गई, प्लेनेट कौन सा है सेकंड हाईएस्ट डिग्री का, किस राशि में बैठा है और किस हाउस में बैठा है, ये तीन चीज़ नोट कर दीजिए और पूरा वीडियो आप देखिए, आपको अपने करियर प्रोफेशन के बारे में नॉलेज मिल जाएगी। तो ये था, अभी क्या तो वार्म अप करते हैं ना, कोई लंबी लड़ाई करनी होती है, तो ये वार्म अप था। आपने कुंडली देखी, अपना प्लेनेट, राशि और हाउस पता कर लिया, तीन चीज़ें पता कर गई। अब इन तीन चीज़ों को हम समझेंगे कि हमारा करियर कैसे अफेक्ट करता है। सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा हाउसेस से कि वो सेकंड हाईएस्ट डिग्री वाला प्लेनेट आपके किस हाउस में बैठा है और उससे आपके करियर के बारे में क्या पता चलता है। शुरुआत करेंगे फर्स्ट हाउस से। सो दोस्तों, फॉर एग्जांपल फर्स्ट हाउस में आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री का प्लेनेट बैठा, ये है आपका फर्स्ट हाउस। हाउसेस क्या बताते हैं? तीन चीजें हैं ना, हाउसेस हैं, प्लेनेट है और राशि है। तो हाउसेस क्या बताते हैं? हाउस बताता है कि आपका जो करियर होगा ना, उसका इन्वायरमेंट कैसा होगा, उसका टाइप कैसा होगा। जैसे अगर फर्स्ट हाउस में आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट बैठा है तो आप पाओगे कि आपकी जो पर्सनालिटी है वो बहुत ज़्यादा लिंक है आपके करियर से। या तो आप पर्सनल ब्रांड बना रहे हो, आपके चेहरे से सामान बिक रहा है, या आप जॉब कर रहे हो तो आपका फेस वैल्यू बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, आपकी प्रेजेंस होना ज़रूरी है कंपनी में, आपका रोल इसको डिफाइन कर रहा है कि जैसे लेट्स सपोज आप क्लाइंट को मैनेज करते हो तो वहाँ पे आपका बात करना, वहाँ पे आपका मौजूद होना बहुत ज़रूरी है। इवन लोग सर्च करते हैं आपको कि भैया उसको बुलाओ, समस्या आ गई है। Your presence and your personality matters a lot in your career. तो सबसे पहले तो आप ये एक चीज़ रहेगी जो आप किसी भी करियर में हो, ये चीज़ वहाँ पर मौजूद होगी। दूसरी चीज़, फर्स्ट हाउस में सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट बैठने की वजह से आपकी ना एक एंटरप्रेन्योर स्किल होती है कि आप चीज़ों को किस तरह से महंगा कर सकते हो या किस तरह से लोगों के लिए यूजफुल बना सकते हो, ये एक स्किल आपके अंदर होती है। और रह रह कर आपको मन करता है कि यार अपना काम करना है, अपना बिजनेस करना है। Even there is a possibility कि अगर फर्स्ट हाउस में है तो आप खुद का कुछ काम कर रहे होंगे, क्योंकि अब आप ना, आपको लगता है कि यार जो मेहनत मैं दूसरे के लिए कर रहा हूँ, वो पैसे कमा रहा है, वो काम मैं खुद क्यों ना कर लूँ। तो इस तरह के विचार आते रहते because आपको बनाया ही ऐसे गया है। जब आप खुद का काम करेंगे तो वहां पर भी देखिए आप ही तो सेंटर में रहेंगे, आप ही तो सारे डिसीजन ले रहे हैं, तो आपकी पर्सनालिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाएगी, आपके एक्सप्रेशंस बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाएंगे आपके जॉब में या फिर आपके बिजनेस में। तो ये होता है जब आपके फर्स्ट हाउस में सेकंड हाईएस्ट डिग्री का प्लेनेट बैठता है। पर हो सकता है कि आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री का जो प्लेनेट है ये बैठ जाए आपके सेकंड हाउस में। फॉर एग्जाम्पल आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री का जो प्लेनेट है वो यहाँ पर बैठा हुआ है, ये होता है आपका सेकंड हाउस। यहाँ पे मैं इसे लिख भी देता हूँ सेकंड हाउस। अब यहाँ पर अगर आपका हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट बैठा है दोस्तों तो क्या होगा, आपका जो करियर होगा उसका जो एनवायरनमेंट होगा वो वेल्थ रिलेटेड होगा।
वो वेल्थ सराउंडिंग हो गई कि मतलब लेट्स सपोज आप किसी बैंक में काम कर रहे हो या किसी फाइनेंस मैनेजमेंट की कंपनी में काम कर रहे हो, रिस्क मैनेजमेंट की कंपनी में काम कर रहे हो, तो सेकंड हाउस क्योंकि वेल्थ का होता है इसलिए ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे देख सकते हो। तो सेकंड हाउस में फाइनेंस आप समझ गए, वेल्थ आप समझ गए, इससे रिलेटेड किसी क्षेत्र में आप काम कर रहे होंगे या करना चाहेंगे फ्यूचर में चलकर। यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होगी या फिर वो चीज़ जो सबसे ज़्यादा आपको ग्रोथ देगी वो होने वाली है आपकी वाणी। जी हाँ, आपके बोलने का तरीका यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्रूशियल पार्ट प्ले करेगा आपके करियर में आप कितने हाइट पे जाओगे या कितने हाइट पे नहीं जाओगे। दूसरा क्रूशियल पार्ट जो यहाँ पर प्ले करता है वो होती है आपकी वैल्यूज़, यानी कि जो वैल्यूज़ आपकी फैमिली ने दी है। देखिए सेकंड हाउस वाणी का है, सेकंड हाउस वेल्थ का है, फाइनेंस का है, सेकंड हाउस यहाँ पर जेम एंड स्टोन्स का भी है। तो हो सकता है आप किसी तरह की ज्वेलरी शॉप में भी काम कर रहे हो या ज्वेलरी से रिलेटेड, डायमंड से रिलेटेड, गोल्ड से रिलेटेड किसी फैक्ट्री में काम कर रहे हो। सेकंड हाउस फैमिली का भी होता है, इसलिए हो सकता है कि आपका जो करियर हो वो किसी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में हो जो फैमिली वेलफेयर या फैमिली से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट, कोई सर्विस, कोई इंश्योरेंस, इस तरह की चीज़ें सेल करती हो। तो एवरीथिंग इसी एक छोटे से डोमेन में आपके करियर में आपको मिलेगी। और अगर ऐसा है तो कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए। वीडियो में आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे कि अगर आपका सेकेंड हाईएस्ट डिग्री वाला जो प्लेनेट है वो बैठ जाए आपके थर्ड हाउस में तो क्या होगा? तो आपका करियर कम्युनिकेशन की फील्ड में बन सकता है, सेल्स की फील्ड में बन सकता है, मार्केटिंग की फील्ड में बन सकता है, या फिर आपका जो करियर है उसमें किसी न किसी तरह से ट्रैवल इन्वॉल्व होगा, घूमना फिरना इन्वॉल्व होगा। आपका करियर सेटअप करने में आपके नेबर, आपके पड़ोसी या फिर आपके भाई ने बड़ी हेल्प करी होगी, सिबलिंग ने बड़ी हेल्प करी होगी, या फिर आपका जो काम करने का प्लेस है वो आपके घर के पास होगा, या क्या पता आप अपने घर में ही बैठ के काम करते हो, क्योंकि जो थर्ड हाउस है वो नेबरहुड है, तो अपने नेबर में आसपास कहीं काम करोगे या ऐसे लोग आपको काम करने में, शुरू करने में मदद कर सकते हैं। ये हाउस फ्रेंचाइजी का भी है, तो हो सकता है कि आप फ्रेंचाइजी ओनर बन जाएं या फिर आप किसी तरह का कोई ऑनलाइन काम कर रहे हैं, क्योंकि अगर थर्ड हाउस में आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट बैठा हुआ है तो थर्ड हाउस की ये कहानी है। अगर आपने रिलेट किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। अब वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कि अगर आपका second highest degree planet fourth house में बैठ जाए, चौथे घर में बैठ जाए तो क्या होता है। अभी हम धीरे धीरे समझेंगे ना कि राशि और प्लेनेट किस तरह से रोल प्ले करता है, पर उससे पहले हाउसेस को समझ लेते हैं। हाउसेस हमको समझा रहे हैं environment of that career place profession, उसका एनवायरनमेंट क्या होगा। तो अगर आपका second highest degree planet fourth house में है तो आप पाएंगे कि आपका जो करियर है वो किसी ना किसी तरह से प्रॉपर्टी से रिलेटेड है, रियल एस्टेट से रिलेटेड है, या फिर मदरली केयर से रिलेटेड है, व्हीकल गाड़ियों से रिलेटेड किसी फैक्ट्री में या किसी प्रोफेशन में आप काम करते हैं। देखिए यहाँ पे इसका मतलब जैसे लेट्स सपोज कोई कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और वहाँ पर आप अकाउंटेंट हैं तो भी आपको इन बातों पे ध्यान देना पड़ेगा। फोर्थ हाउस है तो यहाँ किसी भी तरह की लग्जरी सर्विस प्रोवाइड करने वाली, कंफर्ट सर्विस प्रोवाइड करने वाली या सिक्योर, सिक्योरिटी की फीलिंग होती है ना कि भैया अब इंश्योरेंस करा लिया, अब सिक्योर फील हो रहा है गाड़ी का, इस तरह की फीलिंग देने वाली ऑर्गेनाइजेशन में आप काम कर रहे हो या इनसे रिलेटेड आपका कोई बिजनेस है। अब अगर आपका second highest degree planet fifth house में बैठ जाता है, पांचवें घर में बैठ जाता है, तो क्या होता है? अगर यहाँ पे बैठा है तो आप एजुकेशन रिलेटेड किसी इंडस्ट्री में हैं, आप चिल्ड्रन के प्रोडक्ट बनाने वाली किसी कंपनी में हैं, आप शेयर मार्केट एंथुजियास्ट हैं, स्पेकुलेशन के जितने भी काम हैं, आईपीएल में पैसा लगाना, बेटिंग करना या शेयर मार्केट में फॉरेक्स ट्रेडिंग, कमोडिटी ट्रेडिंग, इस तरह की चीज़ें में आप हैं। स्पोर्ट्स से रिलेटेड कोई बिजनेस है या आप खुद करते हैं या ऐसी कंपनी में आप इन्वॉल्व हो सकते हैं, तो ये पॉसिबिलिटी है आपके करियर का। अगर इनमें से जिसमें भी दिलचस्पी हो उसमें आप अपना करियर अभी तक नहीं बनाए तो बना सकते हैं। और यहाँ पर आपको ये भी देखने को मिल सकता है कि फिफ्थ हाउस में जो आपका एक मेजर रोल है ना, वो दूसरों को आनंद, दूसरों को खुशियाँ देने का कुछ ना कुछ आपका रोल ज़रूर रहता है। अब अगर आपने रिलेट किया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे आपके सिक्स्थ हाउस की। अगर छठे घर में आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट बैठा है तो आप सर्विस ओरिएंटेड काम कर रहे हैं, किसी को सर्विस दे रहे हैं, पहली चीज़। दूसरा, आप किसी को हीलिंग कर रहे हैं, किसी के रोग को, किसी के दुख को, किसी के कष्ट को दूर कर रहे हैं। जैसे कि एक astrologer ये काम करता है, ये काम एक स्पा में होता है, ये काम आपका जितने भी मसाज सेंटर होते हैं वहाँ होता है। इस तरह के काम है कि आप किसी भी तरह से फिजिकल पेन, जैसे साइकेट्रिस्ट है वो भी यही काम है, वो सर्विस दे रहा है और लोगों के दुख दूर कर रहा है। तो अगर सिक्स्थ हाउस में आपका हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट है तो आपका करियर इनसे रिलेटेड हो सकता है, या फिर आपका करियर लीगल फील्ड से रिलेटेड भी हो सकता है, लॉ से रिलेटेड, डिफेंस से रिलेटेड भी हो सकता है, या फिर आपका जो करियर है वो किसी तरह से लोन देने वाली जो कंपनियां होती हैं, जैसे बैंक होते हैं लोन देते हैं, या फिर जो लोन देने वाले फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स हैं, इनसे रिलेटेड भी आपका काम हो सकता है। यूजुअली जब यहाँ पर बैठता है तो इंसान ना अपने तरीके से काम करने वाला व्यक्ति होता है, ये बहुत ज़्यादा किसी की सुन नहीं पाता है, और जब अपने फ्लो में काम करता है ना तो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, और जब ये एक्साइटेड होता है ना तब ये ज़्यादा अच्छा डिलीवर करता है। तो सिक्स्थ हाउस में अगर आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट है तो इस तरह से आपका प्रोफेशन हो सकता है। नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा अगर आपने रिलेट किया हो। Let's suppose अब आपका second highest degree planet seventh house में बैठ जाए तो आप बिजनेस कर रहे होंगे, किसी भी तरह का बिजनेस अब यहाँ पर ये आपको करवा सकता है। यहाँ पर आपको marriage related product, marriage related services, जैसे कि शादियों में फोटोग्राफी का बहुत बड़ा रोल होता है, तो हो सकता है वेडिंग फोटोग्राफर बन गए हों, या फिर आप किसी तरह से पब्लिक को फेस करने वाला कोई काम करने जिसमें पब्लिक अपीयरेंस ज़रूरत पड़ती है, या फिर आप यहाँ सेवेंथ हाउस एक्चुअली खुद बिजनेस का हाउस है ना, तो यहाँ पर ये ये बताता है कि आप कोई भी काम कर रहे होते हैं ना तो आप पार्टनरशिप में करेंगे, आपको लोगों की रिक्वायरमेंट पड़ेगी ताकि आधा आप करो आधा वो करे, इस तरह से भी आपका जो करियर है वो बनेगा। तो अगर आप अकेले चल रहे हैं उससे बेटर है कि आप किसी के साथ पार्टनरशिप में चलें, that will benefit you. बाकी की चीज़ें भी देखी जाती है, पर मोटा मोटा आप यहाँ पे इस वीडियो से ये समझ सकते हैं कि यहाँ पे आपका अगर सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट बैठा है तो आपको बहुत चीज़ों के लायक बना देता है। अब आ जाते हैं आपका जो सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट है दोस्तों, उसको हम बैठा देते हैं एट्थ हाउस में।
तो ये आपका होता है एट्थ हाउस। अगर आपका एट्थ हाउस में बैठा है सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट, तो किसी तरह के ट्रांसफॉर्मेशनल वर्क, जैसे कि रोड नहीं बनी होती है, सब जगह इधर उधर तितर बितर होता है, फिर सड़क बन जाती है, उस एरिया का ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है। तो आप किसी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए हो सकते हैं जो इस तरह का काम करती है, जो चीज़ों को ट्रांसफॉर्म कर देती है। इसमें ना वजन घटाने वाले भी आ जाएंगे क्योंकि वो बॉडी का ट्रांसफॉर्मेशन कर देते हैं। इसमें ना स्पिरिचुअल हीलिंग, मेडिटेशन, इस तरह की सिचुएशन, इस तरह की सर्विसेज प्रोवाइडर भी आ जाएंगे क्योंकि वो इंसान का ट्रांसफॉर्मेशन कर देते हैं। या फिर आप किसी रिसर्च ओरिएंटेड चीज़ में काम कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर की, की मैन्युफैक्चरिंग किसी यूनिट में काम कर रहे हैं, या फिर आप सर्जन हैं, जो सर्जन होते हैं डॉक्टर या मेडिकल फील्ड से जुड़े हैं, सर्जन हैं, ये हो सकता है। इनकम टैक्स से रिलेटेड कोई काम कर सकते हैं। इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी की जो डिस्प्यूट्स होते हैं उनको सॉल्व करने वाला आपका कोई रोल हो सकता है। इस तरह से एट्थ हाउस की जो व्याख्या है वो आपको मिलती है। Let's suppose अब आपका जो सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट है वो नाइन्थ हाउस में आ जाता है तो क्या होता है? नाइन्थ हाउस में आ जाता है तो लॉ से रिलेटेड प्रोफेशन, हायर एजुकेशन बहुत करता है ये व्यक्ति, अपने आप को बहुत पढ़ाना चाहता है ऐसा व्यक्ति। किसी तरह से ये व्यक्ति रिलीजियस डिवोशन खुद भी करता है, ये इसका इनहेरेंट नेचर है और ये चीज़ इसके प्रोफेशन में भी नज़र आती है। वहाँ पर भी ये चीज़ नज़र आती है कि ये डिवोटेड आदमी है, अपने काम के प्रति इसका बहुत ज़्यादा डिवोशन है। एजुकेशन फील्ड मैंने बताई दी, उससे आप जुड़े हो सकते हैं, या फिर लॉन्ग ट्रैवल, आपको अपने काम में, अपने कार में काफ़ी ट्रैवल करना पड़ सकता है। अब आगे बढ़ते हैं। अगर आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री का जो प्लेनेट है वो टेंथ हाउस में बैठा हुआ है तो क्या होगा? आप देखेंगे कि आपका जो काम करने का एक तरीका है ना, वो इस तरह का कि यार मेरा ना वर्क वर्क लाइफ में या वर्क प्लेस में ना दबदबा बना रहे, मेरा स्टेटस बना रहे। तो आप ज़्यादातर उस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं या ज़्यादातर उस तरह के रोल एक्सेप्ट करते हैं जिसमें आपका दबदबा या स्टेटस मजबूत हो, दुनिया को पता चले। इवन आप कई बार बात भी करते हो ना तो इसी तरह से बात करते हो कि मेरा ना अच्छी पोजीशन है, मेरे पास ऐसी पावर है, ओके। और आपको जब कोई प्रेस करता है, you like it so much, आपको बहुत ज़्यादा वो चीज़ पसंद आती है। मैंने देखा है कि जब टेंथ हाउस में आपका ना सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट बैठता है ना, तो आप ना अपने करियर में बहुत ऊंचाइयों तक जाते हैं। अब ये भी डिपेंड करता है ये प्लेनेट है कौन, बट यूजुअली ऐसे लोग बहुत ऊंचाइयों पर जाते हैं और क्योंकि ये लगे रहते हैं, अपना स्टेटस बढ़ाना है ना, तो लगे हैं लगे हैं लगे हैं, मेहनत कर रहे हैं। चलिए अब बात करते हैं कि अगर आपका second highest degree planet eleventh house में बैठ जाएगा तो क्या होगा। तो आप पाएंगे कि जो आपका करियर है ना, वो कहीं ना कहीं दोस्तों या रिश्तेदारों ने शुरू करवाया या उन्होंने हेल्प करी, उन्होंने गाइड किया आपको। आपके करियर में आपको गेन्स बहुत होते हैं और आप इसी तरह की ऑर्गेनाइजेशन या इसी तरह की फील्ड में हैं जहां पर आपकी वजह से लोगों को किसी चीज़ में गेन हो रहा है, ओके, लोग किसी चीज़ में प्रॉफिट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल आप एक ट्यूटर हैं तो आपकी वजह से एक जो विद्यार्थी वो एग्जाम में नंबर अच्छे ला रहा है, वो भी एक गेन है। या फिर आप बिजनेस कोच है, बिजनेस कंसल्टेंट हैं, तो लोग अपने बिजनेस में ग्रोथ कर रहे हैं, बिजनेस में गेन कर रहे हैं। आप एक डिजिटल मार्केटर हैं, आपकी वजह से किसी के बिजनेस में रेवेन्यू का गेन हो रहा है। इस तरह का प्रोफेशन आपका हो सकता है जिससे कि दूसरों को गेन होता है आपकी सर्विसेज की वजह से या फिर आपके प्रोडक्ट की वजह से। अब अगर आपने रिलेट किया हो तो कमेंट करके बता देना। अब आते हैं हमारा जो लास्ट हाउस है कि यानी कि आपका जो ट्वेल्थ हाउस है, ट्वेल्थ हाउस में अगर आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट बैठ जाता है तो क्या होता है। पहला तो ये अपने घर से दूर करियर बनाने की सोचता है या घर से दूर चला जाता है करियर बनाने के लिए। इसका करियर स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड किसी इंडस्ट्री में हो सकता है। इसका जो करियर है वो किसी तरह से एक्सपेंस, जैसे कि एक्सपेंस मैनेजमेंट की कोई कंपनी होती हो, फाइनेंशियल मैनेजमेंट कि हम आपका पैसा मैनेज करेंगे, जैसे हेज फंड्स होते हैं, इस तरह के किसी इंस्टीट्यूशन में इसका काम धंधा हो सकता है। नहीं है तो आपको इनमें बनाना चाहिए। जेल ओरिएंटेड कोई काम हो सकता है, हॉस्पिटल में कोई काम हो सकता है, आपका इन्वेस्टमेंट बैंकिंग, इन्वेस्टमेंट बैंकर बन सकते हैं आप। इस तरह से जो ट्वेल्थ हाउस की चीज़ें हैं इनसे ओरिएंटेड आपका प्रोफेशन हो सकता है। तो दोस्तों ये था वो जब आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट किसी हाउस में बैठे। अगर आपने रिलेट किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब आगे वीडियो में बढ़ते हैं। अब हम इस बारे में बात करेंगे कि जो सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट आपका है वो प्लेनेट कौन सा है। वो जो प्लेनेट होगा वो आपका कैरेक्टरिस्टिक बताएगा कि आप किस तरह का रोल प्ले कर रहे हो। थोड़ा बहुत आइडिया तो हाउसेस से आपको लग गया, अब थोड़ा मोटा आइडिया आपको प्लेनेट से लग जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें कि आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री सन है तो आप पाएंगे कि ये व्यक्ति लीडर है, इसके आसपास लोग घूमते हैं और ये इसको अच्छे से पता है कि किस तरह से लोगों को घुमाना है। ये गाइड, ये अथॉरिटी है ना, बाप है सूर्य, है ना, ग्रहों का राजा बोला जाता है और सबका पिता बोला जाता है। तो ये ऐसा है ना, ये जहां भी काम करेगा ना तो वो, वो वाइब ये कैरी ऑन करके चलेगा कि भैया लीडर आ गए। लोग इसकी आंखों में देखेंगे, लोगों की आंखों में देखकर बात करेगा, अपने अपने जो डिक्टेटम है वो लोगों को एकदम क्रिस्प एंड क्लियर बताएगा। बहुत कम शब्दों में अपनी बातें कंप्लीट करने वाला ये व्यक्ति होता है। गवर्नमेंट रोल भी इसको मिल सकते हैं, सरकारी कोई बड़ा पद भी मिल सकता है इसको, क्योंकि अथॉरिटी इसके पास आनी ही आनी है। अब ये खुद का बिजनेस कर रहा है तो सारे एम्प्लॉयज के ऊपर इसकी अथॉरिटी है। ये गवर्नमेंट में काम कर रहा है तो अच्छी पोजीशन पे होकर एक अथॉरिटी यहाँ पर ये गेन कर सकेगा। इसी तरह से अगर सूर्य आपका highest degree planet, sorry second highest degree planet है, तो ऐसे लोग सेंटर स्टेज पे तो रहते ही हैं, साथ ही साथ अपने से नीचे जो लोग इनके काम करते हैं वो कैसे आगे बढ़ें, वो कैसे प्रोग्रेस करें, इसके बारे में भी ये सोचते हैं। तो ये सूर्य था, अगर आपने रिलेट किया हो तो कमेंट करके बताइए। अब लेट्स सपोज आपका second highest degree planet moon है, चंद्रमा बन जाता है आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट, तो आपका काम करने का तरीका थोड़ा सिंपैथी वाला है, थोड़ा एम्पैथी वाला है, थोड़ा मदरली केयर वाला है। आप ले सपोज कंसल्टेंट हैं, किसी को कंसल्ट भी कर रहे हैं ना, तो ऐसे जैसे अपने बच्चे को समझा रहे हैं, सामने वाला आपसे बातें करके बोलता है आप समझाते अच्छा हो, आप सुनते बहुत हो, आपसे बात करके अच्छा लगा।
ये वाली जो एक फीलिंग है ना, मदरली फीलिंग, ये आपसे लोगों को आती है। आप पीसफुल एनवायरनमेंट में ही काम करना पसंद करते हो, तबड़ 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 होती है, आप छोड़ देते हो कि भाई हटाओ, नहीं करना काम, बहुत नौकरियां हैं। ये आपका नेचर है। अब इसी तरह अगर सैटर्न आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि अगर आपका सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट जो है वो सैटर्न है, शनिदेव हैं अगर सेकंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट, तो administration, management, organisation, wealth management, agriculture, discipline, इस तरह का स्ट्रक्चर्ड आपका तरीका होता है। और इस तरह की प्रोफेशन में ही आप इन्वॉल्व होते हो जहाँ पे आपको ऑर्गेनाइज को ऑर्गेनाइज करना है, जहाँ पर आपको मैनेज करना है, जहाँ पर आपको डिसिप्लिन क्रिएट करना है, या फिर कंपनी में कोई स्ट्रक्चर क्रिएट करना है, इस तरह का जॉब होता है। और अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो बिजनेस में भी आप इसी तरह की काम को, इसी तरह के रोल प्ले कर रहे होते हो। अब सैटर्न तो हो गया, अब इसके बाद अगर आपका मंगल है सेकेंड हाईएस्ट डिग्री प्लेनेट, यानी कि मार्स की बात करते हैं, आप इस तरह से हो सकते हो the person who is more energetic in the work place. आप किसी भी तरह की फिटनेस इंडस्ट्री में, किसी भी तरह की फिजिकल एक्टिविटी कराने वाली में, किसी तरह की सर्जरी रिलेटेड इंडस्ट्री में, इंजीनियरिंग से संबंधित किसी काम में आप इन्वॉल्व हो सकते हो, जहां पर थोड़ा एनर्जी चाहिए, थोड़ा चीर फाड़ चाहिए, थोड़ा चीज़ों को जोड़ना है, इवन कंस्ट्रक्शन रिलेटेड काम भी यहाँ पर सूट कर जाते हैं लोगों को। अब आपने रिलेट किया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट प्लेनेट पे हम आते हैं, ये मरकुरी है, मरकुरी यानी कि बुध ग्रह। अगर आपका मरकुरी है तो आपका जो प्रोफेशन है उसमें राइटिंग, उसमें ट्रेड, लेना देना इन्वॉल्व होगा, या फिर आप उसमें देखोगे कि किसी तरह से कम्युनिकेशन, इंटेलेक्चुअल इंसाइट्स, तो क्या बोलते हैं उसे, थिंक टैंक, बहुत ज़्यादा सोचना विचारना, इस तरह की चीज़ें आपके प्रोफेशन में शामिल होगी। अब मरकुरी हो गया, तो अब बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारा प्लेनेट है दैट इज़ जुपिटर. अगर आपका second highest degree planet Jupiter है तो आप एजुकेशन करने वाला एक तरीका होता है, आप ना टीम लीडर होते हो जो सबको सिखा रहा है। नहीं भी हो टीम लीडर तो आपका ये, आप जिस भी वर्क प्लेस पे हो, आपका काम जो नहीं भी है वो काम भी आप कर रहे हो। आप क्या जिससे मतलब भी नहीं है वो लोग भी आपसे पूछने आ रहे हैं कि भैया कुछ मदद कर दो। आप एथिक्स से सारे काम करते हो, आपकी जो वैल्यूज़ हैं प्रोफेशन को लेकर वो बहुत हाई हैं, आपको एसओपीज़ चाहिए होती हैं किसी भी काम को करने के लिए, क्योंकि आप बिल्कुल नियम कानून से चलने वाले व्यक्तियों में से एक हो। लास्ट प्लेनेट जो है, क्योंकि हम इसमें राहु केतु कंसीडर नहीं करते, तो लास्ट प्लेनेट जो हमारा होगा वो वीनस होगा। कि अगर आपका second highest degree planet Venus है तो वीनस जैसी चीज़ें जैसे ब्यूटी, ग्लैमर, आर्ट, किसी भी तरह की ऐसी चीज़ें जहाँ पर रिफाइन हो रही हैं चीज़ें, जैसे रिफाइन शुगर होती है, शुक्र जो ना रिफाइन है, एकदम से प्योरेस्ट फॉर्म है, तो किसी ऐसे काम में आप हो सकते हो जहाँ पर रॉ मटेरियल से बिल्कुल प्योर चीज़ बनाई जा रही है, बिल्कुल प्योर 24 कैरेट गोल्ड बनाया जा रहा है या बहुत अच्छा महंगा परफ्यूम बनाया जा रहा है, इस तरह के भी प्रोफेशन में आप हो सकते हो। या फिर आपके काम करने का तरीका ही यही है कि आप जब प्रेजेंटेशन देते हो ना, neat and clean and very gorgeous, इस तरह का आपका काम होता है कि ना लोग कहते हैं वाह काम हो तो ऐसा। ये आपका तरीका हो सकता है, इनहेरेंट आपका नेचर हो सकता है काम करने का। तो दोस्तों हमने हाउसेस डिस्कस किए, हमने अब प्लेनेट भी डिस्कस कर लिए हैं। अब जो थर्ड हमारी चीज़ है वो है राशि, कि ये प्लेनेट किस हाउस में किस राशि में बैठे हैं। तो आपकी स्क्रीन पर 1 से लेकर 12 तक की सभी राशियां दिख रही हैं। यहां पर मैंने हर एक राशि का एट्रीब्यूट लिख दिया है, मेष का, वृषभ का, मिथुन का, कर्क का। इसको होल्ड ऑन करेंगे थोड़ी देर, आप अपनी राशि के बारे में पढ़ेंगे। और अब जब आपने अपनी राशि के बारे में पढ़ लिया है दोस्तों, तो अब आपको प्लेनेट, हाउस और राशि, इन तीनों को कनेक्ट करके थोड़ा क्रिएटिव होकर सोचना है। आपको अचंभा होगा कि ये ज्योतिष कितनी एक्यूरेट चीज़ है, कितनी करेक्ट चीज़ है। देखिए एक, एक वीडियो में मैं बहुत ज़्यादा कुछ डिटेल में नहीं बता सकता, लेकिन यहाँ मैं आपको ना कॉन्सेप्ट ज़रूर पकड़ा सकता हूँ। अगर आपके हाथ में कॉन्सेप्ट आ गया तो आप चीज़ें जोड़ तोड़ के समझ जाएंगे। तो अगर आपने इस वीडियो से रिलेट किया हो दोस्तों तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आप astrology, ज्योतिष सीखना चाहते हैं और आपको किसी भी तरह से इंटरेस्ट है इस फील्ड में अपने ज्ञान को बढ़ाने में या करियर बनाने का, तो नीचे एक दिया गया फॉर्म उसको भर दीजिए। हमारे लाइव कोर्सेज ऑलरेडी चल रहे हैं, हम हमारी टीम आपको कांटेक्ट करेगी और बाकी की इन्फॉर्मेशन वहाँ पर डिस्कस हो जाएगी। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे। लेकिन वीडियो को सब्सक्राइब करिए और लाइक करना मत भूलिएगा।